हेलो एवरीवन, मैं Sachin Vishwakarma. आज के इस वीडियो में आपके लिए manure fertilizer and soil fertility management के कुछ इंपॉर्टेंट objective Questions लेकर आया हूं, जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग इसे ध्यान से देखिएगा। और अगर आप इसका पीडीएफ पाना चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, उस पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इसके पहले मैंने दो वीडियो में साठ क्वेश्चन सॉल्व कराए हुए हैं, तो आप लोग उसे जाकर जरूर देखिएगा, क्योंकि उसमें बहुत ही ज़्यादा important question है। क्वेश्चन है कि पौधों में बीमारियों व कीटों के प्रति सहिष्णुता व प्रतिरोधकता बढ़ाता है। पौधों में बीमारियों व कीटों के प्रति सहिष्णुता व प्रतिरोधकता बढ़ाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा पोटेशियम। पोटेशियम जो है कीटों एवं बीमारियों के प्रति सहिष्णुता यानी कि रेसिस्टेंसी डेवलप करता है पौधों में। अगला क्वेश्चन है, एंजाइम के सहायक सहकारक के रूप में सहायक तत्व है। एंजाइम के सहकारक के रूप में सहायक तत्व है, तो इसका आंसर हो जाएगा पोटेशियम। पोटेशियम जो है एंजाइम के निर्माण में भी सहायता करता है। अगला क्वेश्चन है, किस तत्व की कमी से पत्तियों का आकार छोटा रह जाता है और ऊतक मर जाते हैं? पत्तियों का आकार छोटा व ऊतक मर जाते हैं, तो पोटेशियम की कमी से पत्तियों का आकार छोटा रह जाता है और ऊतक मर जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सा तत्व कोशिका विभाजन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा कैल्शियम। कैल्शियम जो है कोशिका विभाजन में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगला क्वेश्चन है, टमाटर में ब्लोसम एंड रॉट बीमारी किस तत्व की कमी से होती है? टमाटर में ब्लॉसम एंड रॉट बीमारी किसकी कमी से होती है? तो कैल्शियम की कमी से होती है। अगला क्वेश्चन है, क्लोरोफिल का मुख्य घटक है, तो मैग्नीशियम जो है क्लोरोफिल का मुख्य घटक होता है। क्लोरोफिल का मुख्य घटक मैग्नीशियम होता है। अगला क्वेश्चन है, मैग्नीशियम की कमी के मुख्य लक्षण हैं, तो मैग्नीशियम की कमी के लक्षण दिखाई देते हैं पुरानी एवं निचली पत्तियों की सिरा के मध्य में हरिहीनता, यानी जो नीचे की पत्तियां होती हैं उनकी जो सिराएँ होती हैं वे हरी हो जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, तिलहन फसलों में तेल की मात्रा बढ़ाता है, तो सल्फर जो है तेल की मात्रा बढ़ाने में बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है इसका। अगला क्वेश्चन है, सल्फर की कमी के तत्व के लच-, सल्फर तत्व की कमी के लक्षण दिखाई देते हैं, तो ये ऊपरी एवं नई पत्तियों में दिखाई देते हैं। ऊपरी एवं नई पत्तियों में क्लोरोसिस हो जाती है, मतलब हरापन कम हो जाता है, पत्तियां पीली हो जाती हैं। जो ऊपरी पत्तियां होती हैं, नई पत्तियां, वो पीली हो जाती हैं सल्फर की कमी के कारण। अगला क्वेश्चन है, किस तत्व की अधिकता से धान में अकोची बीमारी हो जाती है? तो यह सल्फर की कमी से होती है। धान में अकोची बीमारी सल्फर की कमी से होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पौधों में बोरान का कार्य है, तो बोरान पौधों में परागकण के अंकुरण में महत्वपूर्ण योगदान देता है और कैल्शियम सॉरी पोटेशियम व कैल्शियम के अनुपात का नियमन करता है, सब्जियों में स्वाद बढ़ाता है और शर्करा रूपांतरण, ये कार्य होते हैं बोरान के।
अगला क्वेश्चन है, फूलगोभी में ब्राउनिंग रोग होता है, तो फूलगोभी में ब्राउनिंग रोग होता है बोरान की कमी से। बोरान की कमी से ब्राउनिंग रोग, रोग होता है फूलगोभी में। इसके पहले मैंने जो वीडियो बनाए हुए हैं उसमें बहुत ही ज़्यादा important question हैं, वो आपकी परीक्षा में ज़रूर आएंगे, तो आप लोग उसे ज़रूर देखिएगा। तीन वीडियो इसके पहले बना हुआ है, ये वीडियो का part 4 है। अगला क्वेश्चन है, टमाटर में फ्रूट क्रैकिंग होता है, तो बोरान की कमी से होता है। बोरान की कमी से क्या होता है? टमाटर में फ्रूट क्रैकिंग होता है। बोरान की कमी से फूलगोभी में ब्राउनिंग होता है। और बोरान की कमी से नींबू में, नींबू के फल जो है कठोर हो जाते हैं, सख्त हो जाते हैं। अंगूर में एक डिसऑर्डर होता है जिसे हेन और चिक कहा जाता है। हेन और चिक डिसऑर्डर बीमारी हो जाती है अंगूर में। और टॉप सिकनेस ऑफ टोबैको, जो तंबाकू होता है उसमें जो है सिकनेस हो जाता है उसकी ऊपरी पत्तियों में। अगला क्वेश्चन है, दलहनी फसलों में नाइट्रोजन के स्थिरीकरण के लिए आवश्यक तत्व है। दलहनी फसलों के लिए मोलिब्डेनम। मोलिब्डेनम जो होता है दलहनी फसलों में नाइट्रोजन के स्थिरीकरण के लिए इंपॉर्टेंट होता है, ये important question है। मोलिब्डेनम दलहनी फसलों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण के लिए इंपॉर्टेंट होता है। इसके बाद है, गोभी में हुपटेल व रिस्का नीम व नींबू में पत्ती धब्बा रोग। गोभी में हुपटेल, रिस्का व नींबू में पत्ती धब्बा रोग किसकी कमी से होता है? तो मोलिब्डेनम की कमी के कारण हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, श्वसन में O2 का वाहक क्लोरोफिल में मदद करता है। श्वसन में ऑक्सीजन का वाहक और क्लोरोफिल बनाने में मदद कौन सा तत्व करता है? तो ये है लोहा, आयरन। अगला क्वेश्चन है, कौन सा तत्व ऑक्सीकरण अपचयन क्रियाओं में उत्प्रेरक का कार्य करता है? तो जो लोहा होता है ये ऑक्सीकरण और अपचयन क्रियाओं में उत्प्रेरक का कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सिन हार्मोन के जैविक संश्लेषण में सहायक है। तो ऑक्सिन हार्मोन के जैविक संश्लेषण में सहायक है जस्ता। जस्ता जो है ऑक्सिन हार्मोन के जैविक संश्लेषण में सहायक होता है जिंक। important question है। और जिंक की कमी से धान में खैरा रोग, मक्के में सफ़ेद कलिका रोग और नींबू व कपास व आम में लिटिल लीफ रोग हो जाता है। अगला क्वेश्चन है, एंजाइमों की क्रियाशीलता बढ़ाता है। तो कॉपर, कॉपर क्या कार्य करता है? एंजाइमों की क्रियाशील को बढ़ाता है। अगला क्वेश्चन है, पौधों में कॉपर की कमी के लक्षण दिखाई देते हैं। तो ये ऊपरी व नई पत्तियों में क्लोरोसिस करता है, यानी पीलापन आ जाता है। तो ऊपरी व नई पत्तियाँ होती हैं उसमें पीलापन आ जाता है, तो उसमें कॉपर की कमी होती है। अगला क्वेश्चन है, बोरान की कमी का सूचक है। तो सूरजमुखी जो है ये बोरान की कमी का सूचक पौधा होता है। अगला क्वेश्चन है, नाइट्रोजन की कमी का सूचक पौधा है। तो फूल गोभी और बंद गोभी होता है नाइट्रोजन की कमी का सूचक पौधा। फास्फोरस का सूचक पौधा तो ये सरसों होता है, मस्टर्ड का प्लांट होता है। अगला क्वेश्चन है, डीएपी है। तो डीएपी जो है अपूर्ण यौगिक उर्वरक है। डीएपी एक अपूर्ण यौगिक उर्वरक है। अगला है, साइट्रिक अम्ल में घुलनशील फास्फेटिक उर्वरक होता है। तो basic slag di calcium phosphate, basic slag और डाई कैल्शियम फास्फेट जो है ये साइट्रिक अम्ल में घुलनशील उर्वरक हैं।
अगला क्वेश्चन है, अमोनियम नाइट्रेट में नाइट्रोजन कितना प्रतिशत पाया जाता है? तो अमोनियम नाइट्रेट में नाइट्रोजन तैंतीस से चौंतीस प्रतिशत पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, कैल्शियम नाइट्रेट में नाइट्रोजन पाया जाता है, तो ये पाया जाता है पंद्रह दशमलव पाँच प्रतिशत। पंद्रह दशमलव पाँच प्रतिशत कैल्शियम नाइट्रेट में नाइट्रोजन पाया जाता है। अमोनियम नाइट्रेट में चौंतीस दशमलव तैंतीस से चौंतीस प्रतिशत और सिंगल सुपर फास्फेट में फास्फोरस पाया जाता है सोलह प्रतिशत। सिंगल सुपर फास्फेट में फास्फोरस पाया जाता है सोलह प्रतिशत। अगर डबल डबल सुपर फास्फेट पूछेगा तो सोलह दूनी बत्तीस और ट्रिपल पूछेगा तो सोलह तिया अड़तालीस। तो इस प्रकार से आप लोग याद कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, बाकी सारे वीडियो आप लोग देख लीजिए, पिछली बार पेपर का सॉल्यूशन कर लीजिए, उसमें से काफ़ी क्वेश्चन आएंगे। और वीडियो को अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिएगा।